Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड बबीता जोशी एंड आज मैं अगेन लेकर आ गई हूं आपके साथ शेयर करने क्रोशिया की फर्स्ट वीडियो। तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप क्रोशिया कैसे चला सकते हैं, यानी कि बिगनर्स के लिए वीडियो होने वाला है। तो आज की वीडियो में बताऊंगी आपको कि क्रोशिया आप कैसे चलाएं। तो मैंने ये क्रोशिया के सारे बेसिक टूल्स लेके रखे हुए हैं। इस तरीके का बॉक्स अगर आपको भी लेना है तो उसका वीडियो मैंने भी बनाया हुआ है अपने चैनल पर पहले भी कि मैंने कहाँ से ऑर्डर किया हुआ है और इसका रिव्यू मैंने दिया हुआ है और ये बेसिक टूल्स के बारे में भी मैंने सारा बताया हुआ है क्रोशिया के। फ्रेंड्स, ये बॉक्स मैंने कहाँ से ऑर्डर किया हुआ है, कहाँ से मंगाए हुए हैं सारे बेसिक टूल्स, उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो आज मैं आपको बेसिक बताने वाली हूँ। तो मैंने एक ऊन ले रखा है, आप कोई सा भी ऊन ले लीजिए, इन्हीं में से हम एक कोई क्रोशिया ले लेंगे आज। तो मैं आपको इसी वाले क्रोशिया से बना बता दूंगी, इसमें नंबर होते हैं अलग अलग। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये ऊन लेंगे, इसको हमने क्या करना है, इस तरीके से देख सकते हैं आप लोग, इस तरीके से उंगली में लपेटना है। तो मैं एक बार और बता दूं आपको अच्छे से, इस तरीके से उंगली में लपेटना है, देख सकते हो आप, एक्स के टाइप से बनाना है। उसके बाद आपने इसके अंदर से ये वाला धागा लेना है, देख लीजिए ये वाला धागा इसके अंदर से इस तरीके से निकाल के ये देखिए खींच लेना है इसको, एक एक गांठ बन जाती है। तो एक एक गांठ जो बन गई है उस गांठ को हम उसके अंदर हम अपने एक क्रोशिया डालेंगे। देखिए इस तरीके से आपने क्या करना है, इस तरीके से फिर इसको हल्का सा खींच लेना है। खींचने के बाद अब देखिए इस तरीके से आप अपनी उंगली पे इसको लपेट सकते हैं क्रोशिया बनाने का। इसको इस तरीके से एक हाथ से पकड़ लेना है, ठीक है। और कोई लोग क्रोशिया को इस तरीके से पकड़ते हैं और कई लोग इसको पेन की तरह इस तरीके से पकड़ते हैं, तो उसका कोई मसला नहीं है। ये देखिए इस तरीके से चलाते हैं कुछ लोग, कुछ ऐसे पकड़ते हैं। तो मैं तो ऐसे पकड़ती हूँ, कुछ पेन की तरह पकड़ते हैं, तो वो दोनों ही ठीक है। तो अब अब किस तरीके से हमें क्रोशिया को चलाना है, ये उंगली में धागा लपेट लेना है आपने इस तरीके से, देखिए। तो ये हमारी एक चेन बनने लगी है। तो ये देखिए इस तरीके से धागे को लेना है इसमें क्रोशिया हुक में एंड इसके अंदर से निकालते रहना है। तो इसी तरीके से आगे की प्रोसेस करते रहनी है। ये देखिए इस तरीके से बनाते रहना है। ये हमारा हुक थोड़ा मोटा है इसलिए काफ़ी होल जैसा दिख रहा है। इस तरीके से पकड़ के अपने धागे को ढील छोड़ते रहनी है, इस तरीके से बुनते चले जाना है। जब आपको आदत लग जाएगी तो आपको बहुत इजी लगेगा ये। इसी तरीके से इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आपको कई दिनों तक। उसके बाद ये जब आपका हाथ सेट हो जाता है तो तब हम आगे की प्रोसेस को करते हैं। सबसे पहले आपको यही बनाना सीखना होगा। ये देखिए इस तरीके से चेन बनानी ही आपने सीखनी होगी। तो इसी तरीके की वीडियोस और देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Bye bye.